हिंदुस्तान के सबसे बड़े त्योहार दिवाली को अब महज कुछ ही दिन बाकी रह गए हैं, लेकिन उसके बाद भी सराफा के रिटेल मार्केट में सन्नाटा पसरा हुआ है। व्यापारियों ने लक्ष्मी गणेश की मूर्तियाँ तो बना ली हैं, लेकिन खरीदारों का उन्हें इंतजार है। व्यापारियों का कहना है कि उन्हें धनतेरस का इंतजार है।
वैसे तो त्योहार का सीजन शुरू हो चुका है। अब चार पाँच दिनों तक दिवाली की बाजार में रौनक रहेगी, लेकिन रिटेल का काम करने वाले सराफा कारोबारी अभी परेशान हैं। उनका कहना है कि अभी वो बिक्री नहीं हो रही है जो होनी चाहिए थी। इक्के दुक्के ग्राहक ही बाजार में दिखाई दे रहे हैं।
मार्केट की पोजीशन ठीक है, अच्छी है और अभी हाल फ़िलहाल मूर्तियों का सीजन आ रहा है, मूर्तियाँ होंगी और लक्ष्मी गणेश जी की मूर्तियाँ हैं और पायल वगैरह हैं, बिछुए वगैरह हैं, ये सब सीजन चल ही रहा है।
क्या भारी आइटम लोग खरीद रहे हैं या हल्के खरीद रहे हैं?
हल्का आइटम खरीद रहे हैं, भारी आइटम कोई नहीं खरीद रहा, हल्के हल्का सब चल रहा है।
बाजार में वैसे तो धनतेरस का सभी को इंतजार है। यही एक दिन ऐसा होता है जब ग्राहकों की दुकानों पर जबरदस्त भीड़ रहती है। इस बार दुकानदारों ने लक्ष्मी गणेश की कुछ नई वैरायटी की मूर्तियां बनाई हैं, लेकिन अब भारी मूर्तियों का जमाना चला गया है। अब लोगों को हल्के वजन की मूर्तियां पसंद आ रही हैं। इसके साथ ही चांदी के सिक्कों की भी खूब खरीदारी होती है।
मार्केट त्यौहार के हिसाब से तो थोड़ा सा डल है, लेकिन देखिए उम्मीद हम व्यापारी लगा के चलते हैं कि धनतेरस के दिन थोड़ा सा जो है काम निकलेगा। बाकी पुष्य नक्षत्र का जैसे कि अखबारों में निकल रहा है कि बहुत ज़्यादा बिक्री हुई और इतने करोड़ की सेल हुई, उतने करोड़ की, ऐसा कुछ नहीं है। सिर्फ जो है ये प्रोपेगेंडा है ताकि ग्राहक जो है और ज़्यादा निकले।
नहीं, पहले से तो काफ़ी बेटर है बाज़ार और अच्छी उम्मीद है बाज़ार अच्छा चले।
अभी सराफा क्या पोजीशन है?
मतलब मतलब कस्टमर लगातार आ रहा है और आगे सालक भी है तो काफ़ी कस्टमर ऑर्डर वगैरह भी देके जा रहा है।
धनतेरस दिवाली से एक दिन पहले मनाया जाता है। शुक्रवार को धनतेरस है। इस दिन बाजार में ग्राहक सोने चांदी की दुकानों पर खूब खरीदारी करते हैं, लेकिन अभी बाजार में सन्नाटा पसरा हुआ है। सोने चांदी का बाजार अब धनतेरस से उठने वाला है। शाहगंज सराफा बाजार कमेटी के अध्यक्ष बल्ले भाई का कहना है कि करवा चौथ के आठ दस दिन बाद तक बाजार में सन्नाटा रहता है, लेकिन अब सभी को धनतेरस का बेसब्री से इंतजार है। SeaNews के लिए विनोद जूनियर की रिपोर्ट।